In association with Kutumb app.
साल 1964 में एक फ़िल्म आई थी। फ़िल्म का एक गाना बहुत फ़ेमस हुआ जिसमें शम्मी कपूर और शर्मिला टैगोर शिकारे पर सवार हैं। ये नहीं याद है तो एक और फ़िल्म आपको बताते हैं जिसमें शाहरुख खान और अनुष्का शर्मा शिकारे पर बैठे हुए हैं। सीन ये भी एक गाने का है। इस फ़िल्म का नाम बताइएगा। कुछ और भी ऐसी फ़िल्में हों जिनमें बोट या शिकारे वाले सीन हो तो वो भी बताइएगा। कहाँ? कमेंट सेक्शन में। लेकिन हम आज पानी वाली बोट और शिकारे की बात क्यों कर रहे हैं, वो भी फ़िल्मों के हवाले से। दरअसल खबर आ रही है कि फ़िल्म नगरी Mumbai में Water Taxi चलेंगी आम आदमी के लिए। सब कुछ विस्तार से आपको बताएँगे, लेकिन उससे पहले एक ज़रूरी सूचना। The Lallantop अब कुटुंब app पर आ गया है, मतलब अब आप कुटुंब app पर भी जुड़ सकते हैं The Lallantop कम्युनिटी से, जहाँ आपको मिलेंगी आपकी पसंदीदा खबरें, वीडियोस और डेली शो, साथ में सीधे सीधे अपनी बात रखने का मौका भी। सदस्य बनने के लिए डिस्क्रिप्शन में दिए गए लिंक पर क्लिक कर The Lallantop कम्युनिटी से जुड़ें। सूचना समाप्त, वापस आते हैं खबर पर। इंडियन एक्सप्रेस की एक रिपोर्ट के मुताबिक आने वाले नए साल 2022 के पहले हफ़्ते में पीएम मोदी Mumbai में Water Taxi सर्विसेज का उद्घाटन करने वाले हैं। एक लंबे इंतज़ार के बाद Mumbai में आम लोगों के लिए ये सुविधा शुरू होने जा रही है। इसमें सभी टर्मिनल्स को कनेक्ट किया जाएगा ताकि ट्रांसपोर्टेशन को और बेहतर बनाया जा सके। इन Water Taxis का इस्तेमाल Mumbai के Domestic Cruise Terminal से Belapur और Nerul Terminal के बीच कनेक्टिविटी प्रोवाइड करने के लिए किया जा रहा है। Mumbai Port Trust और राज्य सरकारों के सूत्रों के हवाले से बताया गया है कि अभी तीन ऑपरेटर्स काम के लिए तैयार हैं, बाकी ऑपरेटर्स भी अगले दो से तीन महीने में सर्विसेज देना शुरू कर देंगे। अब Water Taxi का इतिहास भी आपको बताए देते हैं। Water Taxi आम जनता के लिए चलाई जाने वाली नाव या बोट होती है। आमतौर पर किन्हीं दो टर्मिनल्स के बीच में चलने वाली बोट सर्विस को फेरी कहते हैं। अलग अलग देशों में Water Taxi के नाम भी अलग होते हैं। मसलन इटली के वेनिस में इसे वेपरेटो के नाम से जाना जाता है। सबसे पहले water taxi services Manchester England में ऑफिशियली ऑपरेट हुई थी। हालाँकि आज तकनीक में सबसे अच्छी इलेक्ट्रिक और सेल्फ ड्राइविंग Water Taxi में सबसे पहले नाम आता है नॉर्वे का। यूँ तो भारत में सदियों से पानी के रास्तों से कारोबार और ट्रांसपोर्टेशन होता आया है, लेकिन अगर हम Water Taxi की बात करें तो साल 2020 में पहली बार केरल के अलपुजा इलाके में Water Taxi service लॉन्च की गई थी। केरल के मुख्यमंत्री पिनराई विजयन ने इसका उद्घाटन किया था। ऐसा केरल में टूरिज्म को प्रमोट करने और सुदूर तटीय इलाकों में रहने वाले लोगों को बेहतर ट्रैवल सर्विसेज देने के लिए किया गया था। ये टैक्सीज डीजल से चलती हैं, जिनमें एक साथ 10 लोग सफर कर सकते हैं। Mumbai में वाटर ट्रांसपोर्ट प्रोजेक्ट के लिए सरकार ने कुछ रूट्स को ऑपरेटर्स को अलॉट किया है। इंटरनेशनल Cruz Terminal से एलिफेंटा डीसीटी यानी Domestic Cruise Terminal से रिवास, डीसीटी से Belapur, नेरुल, वाशी, एरोली, खंडेरी आइलैंड और जेएनपीटी यानी जवाहरलाल नेहरू Port Trust Terminal जैसे रूट्स पर Water Taxi service चलाई जाएगी।
ऑपरेटर्स के मुताबिक डीसीटी से नवी Mumbai पहुंचने में अब 30 मिनट का समय लगेगा। वहीं दूसरी ओर डीसीटी से जेएनपीटी पहुंचने में 15 से 20 मिनट का समय लगेगा। कार्य प्रगति पर है, ये लाइन अक्सर आपने कई कंस्ट्रक्शन साइट्स पर लिखी हुई देखी होगी। ऐसा ही कुछ Mumbai वाटर ट्रांसपोर्ट प्रोजेक्ट के साथ भी है। काम अभी चल रहा है और जल्दी ही इसके पूरे होने की उम्मीद है। गुड न्यूज टुडे की एक खबर के मुताबिक शुरुआती सर्विस जनवरी 2022 में शुरू हो जाएगी। नितिन गडकरी ने कहा कि वेनिस की तरह ही Water Taxi लेकर लोग सीधे एयरपोर्ट तक पहुंच सकेंगे। हालांकि Mumbai वेस्टर्न कोस्ट पर वाटर ट्रांसपोर्ट प्रोजेक्ट के काम की रफ्तार कुछ कम है, यानी जनवरी में Water Taxi शुरू होने के बाद भी इस प्रोजेक्ट का कार्य प्रगति पर होगा। अब आपको ये भी बता देते हैं कि किराया इस Water Taxi का कितना होगा। Water Taxi ऑपरेटर्स के मुताबिक डीसीटी से नवी Mumbai अभी तक का मच अवेटेड रूट माना जा रहा है। ये रूट इस लोगों का काफी समय बचाएगा। हालांकि Water Taxi का किराया रोज ऑफिस जाने वाले कई लोगों को निराश कर सकता है, क्योंकि शुरुआती दौर में किराया ज्यादा होने की बात कही जा रही है। एक ऑपरेटर के मुताबिक डीसीटी से नवी Mumbai तक का किराया 1200 से 1500 रुपए प्रति यात्री तक हो सकता है, जबकि जेएनपीटी तक ये किराया 750 रुपए बताया गया है। एक अन्य ऑपरेटर के मुताबिक डीसीटी से नवी Mumbai और जेएनपीटी तक का किराया 800 रुपए से 1100 रुपए तक रखा जा सकता है। आपके लिए तमाम जानकारी इकट्ठा की है हमारी साथी सुरभि और शिवेंद्र ने। मेरा नाम है दिव्यांशी। देखते रहिए The Lallantop. शुक्रिया।